बिसमिल्ला इर्वाख्मान रराहीम है, assalamualaikum, मैं हूँ इंजिनियर जुनियर जावेद, infrastructure engineer, IT expert and social media business coach आज आप लोगों को बताने जा रहा हूँ हाइडोग्राफिक सर्वे के बारे में इससे पहले आप लोगों ने सर्वे के बारे में तो बहुत पढ़ा होगा जैसे कि आपने chain survey पढ़ा होगा, plantable survey पढ़ा होगा, triangulation पढ़ी होगी, इसके लावा leveling पढ़ी होगी आज थोड़ा सा different पढ़ते हैं, आज थोड़ा सा hydrographic survey पढ़ते हैं Facebook के ओपर काफी लोग मुझसे सवाल कर रहे थे, hydrographic survey के बारे में So let's see hydrographic survey क्या होता है Hydrographic is the branch of survey which deals with anybody with still or running water like streams, rivers, ऐसा survey जो के हम basically पानी के उपर करते हैं यह हमारे पास running water हो, चलतावा पानी हो, जैसे के दरिया और streams चल रहे होते हैं, यह हमारे पास lake का water हो तो ponds हो गए यह running waters हो गए, इम यह उपर जो हम survey करते हैं, उस survey को hydrographic survey करते हैं करते हैं किसलिए हैं, किया इसलिए जाता है, use to define the shorelines and underwater features shoreline को define करने के लिए, shoreline का जाता है, पानी और जमीन के बीच में जो boundary होती है, वो और underwater features, कि पानी के अंदर कौन कौन से features है पानी के अंदर भी आपको दरख मिलेंगे, पानी के अंदर भी आपको पोदे मिलेंगे, पानी के अंदर भी आपको छोटे से प्लाइटोज मिलेंगे, पानी के अंदर भी बहुत अलगी दुनिया बसती है इसके अलबा में आपको 5 main objectives बताऊंगा, hydrographic survey के जिससे आप completely समझ जाएंगे इस hydrographic survey को तो मेरा पहला point है, measurement of the tides, waves, for the sea coast works पहले point में हम किया करते है, waves को मियर करते है, waves की lens मियर करते है, waves की heights को मियर करते है, for the sea coast works दूसरा मेरा point है, for the construction of the sea defense works यहाँ पर military based surveys होते हैं, जहाँ पर वो अपने sea defense works करते हैं, जो के navy, किसी भी मुलकी navy अपने लिए sea defense works बनाती है वहाँ पर जितनी भी construction होती है, उस construction से पहले, जो survey होता है, वो hydrographic survey होता है तीसरा मेरा point है, determination of the bed depths bed depths की determination का क्या मतलब है, कि जिस जगर पर हम कोई harbor create करेंगे, या कोई भी sea defense work create करेंगे, construction होगी उससे पहले हमारे पास यहाँ पर bed की depth क्या है, वहाँ पर sea की sea है, या पर हमारे पास river है, वहाँ पर उसकी depth क्या है क्यूंकि depth से ही हमने foundation उठानी है, so measurement of the depth is also one of the important part of the hydrographic survey तो तो जो मेरा point है for the location of underwater features, for underwater excavations अब जरूरी नहीं है कि जो bed depths है, जो पानी का जो bed है, वो बिलकुल level हो, जैसे जमीन के उपर, जमीन की endulations होती है इस तरीकी से पानी के अंदर भी bed के endulations होती है, different level के उपर, different पानी के अंदर भी conditions होती है उन conditions को monitor करना, उन conditions को पता लगाना, और कहां पर excavation आएगी, कहां पर cut आएगा, कहां पर fill आएगा अपने construction works के दोरान, ये सारी information भी हम करते हैं, अकटी, hydrographic survey के लिए पांच और जो मेरा point है, offshore engineering and shipment industry, जैसा कि आप लोगों को पता होगा, इस time के पर दुनिया की तकरीबन सारी trade जो है, वो water के उपर होती है जितने भी बड़े जहाज होते हैं, trades होती है, मुलकों के आपस के बीच में, ये सारी ships के उपर होती है, पानी के बड़े जहाजों के उपर होती है और ये सारे ships कहां पर अगर रुपते हैं, refill होते हैं, construct होते हैं और इनकी maintenance होती है, इनकी repairance होती है ये सब कुछ harbors के उपर होता है, एक ports के उपर होता है, फूरे shipment area के उपर होता है ये पूरा shipment area, ये पूरी offshore engineering जो ये पूरी construction होती है यह पानी के उपर ही होती है जिसके लिए पहले हमें सर्वे करना पड़ता है तो यह छोड़ा से इंट्रोड़क्शन था फॉर दा हाइडोग्राफिक सर्वे हम इस हाइडोग्राफिक सर्वे को डिटेल में कवर करेंगे आप लोग मुझसे पूछते हैं लिटर्शिप अकाडमी के अंदर जहांपर मैं आपके साथ तमाम कुश्टन को आंसर करता हूँ तमाम आप लोग की ट्रेनिंग करता हूँ सर्वे के लिहाज से और सेवल इंजिनेरिंग इंफरस्ट्रॉक्टर इंजिनेरिंग के किसी भी सॉफ्ट्वेर या पॉइंट के लिहाज से आप लोग मुझसे पूछते हैं मैं आप लोग कंप्लीट आंसर करता हूँ कंप्लीट आप लोग की ट्रेनिंग करता हूँ as a civil engineer, आपकी career counseling, complete सब कुछ होता है, आपकी complete training होती है, leadership academy के अंदर, लेकिन अगर आप leadership academy के अंदर नहीं आ सकते, तो इन free videos के जिरिये, मैं आप लोग की life change करता रहूँगा, मैं आप लोग को as a better engineer और बहतर इंसान बनाना सिखाता रहूँगा, life में आगे बढ़ना सिखाता रहूँगा, आप भी अगर engineering और entrepreneurship सीखना चाते हैं, तो like करें इस video को अभी share करें अपने दोस्तों के साथ, अपने facebook के pages के उपर, अपने whatsapp के groups के अंदर, civil engineering के groups के अंदर, अपने दोस्तों के साथ इस video को share करो, यह free learning university है, और अगर आप leadership academy में आके मेरे साथ personally सीखना चाते हैं, तो इस नंबर पर दिये गए नंबर पर आप call करके अपनी seat को book कर सकते हैं, और मेरे साथ आके personal coaching लेके सीख सकते हैं, नीचा comment section मुझे जरूर बताएं, कि आपको किस topic के अंदर मस्वा है, कौन सा topic आप सीखना चाते हैं, जएदा comments जिस चीज के आएंगे, जिस topic के बारे में आएंगे, मैं उस topic के ओपर आप videos बनाना स्टार्ट करूँगा, तो मिलते हैं आप से पिर इंशाला नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखियेगा, और अलाहाफेज,